तो हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे E C S Portugal T ten match के बारे में, जो कि दोस्तों आज के दिन का तीसरा मैच है और ये मैच खेला जाएगा और ओयरस और गेमलर सीसी के बीच में। और दोस्तों ये मैच स्टार्ट होगा पाँच बजे, ठीक है। और वेदर रहेगा दोस्तों एकदम क्लियर, बारिश के कोई चांसेस नहीं है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि दोस्तों एक सब्सक्राइब कर देना यार, सपोर्ट कर दो। और जिन्हों जो अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया है, ज्वाइन करना चाहते हैं, मेरे से पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हैं तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो। कमेंट और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, ठीक है, वहाँ से आप डायरेक्टली मेरे टेलीग्राम पे ज्वाइन हो सकते हैं। वेन्यू रहेगा दोस्तों गचेरी क्रिकेट ग्राउंड कार्टसो का। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल विकेट है, तो बैलेंस सरफेस आपको देखने को मिलेगा। एवरेज स्कोर की बात करें तो 80 से 110 के बीच में आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं ओ ई मतलब ओरियस के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो यहाँ से ओपन कर रहे हैं दोस्तों अजहर अंडानी और और एम मचादो, ठीक है, देख सकते हो दोनों का। और अभी जो मैच पिछला चल रहा था उनमें इन दोनों ने ही ओपन किया था, काफ़ी अच्छा बैटिंग कर रहे थे अजहर अंडानी, ठीक है, बॉलिंग नहीं कराए थे, इंपॉर्टेंट रहेंगे, ज़रूर इनको पिक कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों एम मचादो हैं, टी टेन के पाँच मैच में नब्बे रन तीन विकेट इनके नाम है और दो ओवर की बॉलिंग उन्होंने कराई थी, ओपनिंग भी कर रहे हैं तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कॉनराड ग्रीनशील्ड हैं, right hand bat right hand fast bowling करते हैं। टी टेन के सत्तावन मैच में एक हज़ार चार सौ नौ रन है, पैंतीस का एवरेज, अड़तीस विकेट है, लेकिन अभी विकेट कीपिंग करा रहे हैं तो ये बॉलिंग नहीं कराए हैं, ठीक है, तो इनको एज अ प्लेयर आप ले सकते हो, ठीक है। आ, उसके बाद दोस्तों फ्रांसोइस स्टोमन है, टी टेन के पैंतीस मैच में छः सौ ग्यारह रन, अट्ठाईस का एवरेज है, आठ विकेटें इनके नाम है, ठीक है। और ये दो ओवर की बॉलिंग कराए थे अभी अभी वाले मैच में, तो इनको पिक करने वाले पिक कर सकते हो बेफिक्र, बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों मिगुल स्टोमन है, टी टेन के अड़तालीस मैच में एक सौ पैंसठ रन है, दस का एवरेज, तेईस विकेटें इनके नाम है, बयालीस ओवर डाल के। ये अभी लास्ट मैच में इन्होंने बॉलिंग नहीं कराया था, ठीक है, तो इनको मैं प्रीफर नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों मुबीन तारिक हैं, दो ओवर की बॉलिंग कराया था लास्ट मैच में, ठीक है, अभी इनकी बैटिंग चल रही है तो इसीलिए मैं इनमें अपडेट नहीं किया हूँ और बाकी आपको मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है, पहले बॉलिंग कराए थे। उसके बाद दोस्तों ये प्लेयर काफ़ी इंपॉर्टेंट है मुबीन तारिक, तो इनको आप पिक कर लेना, काफ़ी अच्छी बॉलिंग कराई थी। जुनैद खान दो ओवर करा रहे हैं तो इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, ज़रूर जुनैद खान को लेंगे। टी टेन में भी अच्छा खासा इनका रिकॉर्ड है, आप देख सकते हो, आ, मैंने लिख रखा है यहाँ पे, तो पिक कर लेना। गुरजीत सिंह है दोस्तों, आ, इन्होंने बॉलिंग नहीं कराया है अभी तक और तेरह मैच में दोस्तों आठ विकेट है, चौदह ओवर डाल के, पार्ट टाइम बॉलर हैं, कभी भी बॉलिंग करा सकते हैं, अच्छा डिफरेंशियल लेना चाहो तो ले सकते हो। अरसलान नसीम है टी टेन के चवालीस मैच में पंद्रह विकेटें इनके नाम है, तीन सौ चार रन है। आप अभी तो इन्होंने बॉलिंग बॉलिंग बैटिंग भी नहीं कराया है, लेकिन करवा सकते हैं। चवालीस मैच में पंद्रह विकेट इनके नाम है, पार्ट टाइम बॉल करवा सकते हैं, ठीक है। तो देख लेना, मैं अभी भी प्रीफर नहीं कर रहा हूँ इनको। उसके बाद दोस्तों एल वीराकुन है, right hand bat right arm medium bowling कराते हैं। अभी इनका ये लाइनअप में थे, बाकी बॉलिंग बैटिंग कुछ नहीं मिला था इनको, तो मैं इनको प्रीफर नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों बलविंदर सिंह है, टी टेन के चौदह मैच में सात विकेट इनके नाम है, बारह ओवर डाल के, और ये भी दो ओवर की बॉलिंग कराए थे और इवन डेथ में भी बॉलिंग कराने आए थे, ठीक है। तो इनको आप लेना चाहो तो आप ले सकते हो, ठीक। और दोस्तों बाकी अभी के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं यहाँ से बता दूँ तो अजहर अंडानी है, मचादो हैं और कॉनराड ग्रीनशील्ड है दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों फ्रेंकोइस स्टोमन है, फिर नीचे से मुबिन तारिक हैं और जुनैद खान इंपॉर्टेंट है यहाँ से, और यहाँ से बलविंदर सिंह। तो ये प्लेयर्स इंपॉर्टेंट हैं जो कि लास्ट मैच में बॉलिंग बैटिंग कर रहे थे। यहाँ पे बेंच के प्लेयर कोई खेलते हैं तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। दोस्तों यहाँ पे आपको स्टार्टिंग के ओवर जुनैद खान, मुबिन तारिक करते दिखेंगे और फ्रांसोइस स्टोमन, ठीक है। डेथ में आपको फ्रेंचोइस स्टोमन और मुबिन तारिक बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो ये तो हो गया ओरियस के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। अब बात करते हैं जी ए एम के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, मतलब गेमलर सी सी के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ से ओपन करेंगे जितेश कुमार बालकृष्णा कुलदीप घोलिया के साथ, और उसके बाद आएंगे अमनदीप खोखर, ठीक है। देख सकते हो जितेश कुमार बालकृष्ण का टी टेन के उनचास मैच में तीन सौ अट्ठावन रन है और तीन विकेट है इनके नाम, ठीक है। बैटिंग से ही कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, बाकी बॉलिंग तो नहीं कराए हैं, ठीक है, अभी तक उतना अच्छे खासा। तो बैटिंग के पर्पज़ से आप लेना चाहो तो इनको पिक कर सकते हो। कुलदीप घोलिया है दोस्तों, टी टेन के पैंतालीस मैच में नौ सौ चौदह रन, बाईस का एवरेज है, अच्छी खासी बैटिंग कर लेते हैं ये। पिक करना चाहो तो बिल्कुल इनको पिक कर सकते हो अपनी टीम में, ठीक है। अमनदीप खोकर हैं, टी टेन के बत्तीस मैच में तीन सौ अठहत्तर रन, सत्रह का एवरेज है, प्लेयर डिसेंट है, लेना चाहो तो ज़रूर इनको ले सकते हो, ठीक है, बैटिंग से कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों रंजीत नारायण है, अट्ठाईस मैच में दो सौ सैंतीस रन है और सोलह विकेट इनके नाम है, तीस ओवर डाल के एक से दो ओवर आपको बॉलिंग कराते हुए दिख जाएंगे। पिक करने वाले बिल्कुल इनको पिक कर सकते हो, ठीक है। नितिन कंबोज है दोस्तों, टी टेन के इक्कीस मैच में एक सौ पैंतालीस रन है, पंद्रह विकेट इनके नाम है, अड़तीस ओवर डाल के, और ये भी आपको दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। मैं तो इनको ज़रूर पिक करूंगा, आप भी पिक कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद दो सैयदुर रहमान है, right hand bat left arm fast bowling करते हैं, टी टेन के तीस मैच में पंद्रह विकेट इनके नाम है, उनतालीस ओवर डाल के, और ये भी पार्ट टाइम बॉलिंग कराते हैं, बाकी ये दो ओवर करा सकते हैं, तो आप इनको पिक कर सकते हो, ठीक है। जयप्रकाश हैं, टी टेन के उन्नीस मैच में चौदह चौदह विकेट इनके नाम है और चौबीस ओवर डाला है इन्होंने, पार्ट टाइम बॉलिंग कराते हैं, ज़रूर इनको पिक कर सकते हो, इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं, ठीक है। उन्नीस मैच में चौदह विकेट अच्छा खासा रहता है। उसके बाद दोस्तों सुनील कुमार है, टी टेन के बीस मैच में बारह विकेट इनके नाम, इक्कीस ओवर डाल के एक से दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, चाहो तो इनको ले सकते हो, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों श्रीपाल मट्टा है और टी टेन के पच्चीस मैच में बारह विकेट इनके नाम है। ये भी पार्ट टाइम बॉलर हैं, बाकी इस, इस सीज़न बॉलिंग कराएंगे कि नहीं नहीं पता, अभी के लिए मैं प्रीफर नहीं कर रहा हूँ, बाकी लेना चाहो तो ले सकते हो। अंकुश कुमार है टी टेन के उन्नीस मैच में छब्बीस विकेट इनके नाम है, दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और काफ़ी ज़बरदस्त बॉलिंग करते हैं ये, ठीक है, ज़रूर पिक कर सकते हो उनको। और तीन सौ बत्तीस रन भी इनके नाम है सत्ताईस के एवरेज से, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं। और ये शायद ऊपर में बैटिंग करने आए हो तो लाइनअप के बाद मैं बता दूंगा आपको इनकी इनका बैटिंग ऑर्डर कहाँ है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों विकास सिकरी हैं, टी टेन के छः मैच में तीन विकेट इनके नाम है, दस ओवर डाल के, तो ये आपको दो ओवर की बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, तो इनको पिक करने वाले पिक कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बेंच के प्लेयर कोई भी खेलता है तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। और यहाँ पे दोस्तों स्टार्टिंग और आपको अंकुश कुमार, नितिन कंबोज करते दिखेंगे, डेथ में आपको नितिन कुमार और विकास सिकरी बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। तो ये तो हो गया दोस्तों प्लेयर्स के स्टेट्स के बारे में। अब चलते हैं एक डेमो टीम की तरफ। तो दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कुलदीप घोलिया, इनको लेना ही लेना है क्योंकि इनका रिकॉर्ड भी मैंने आपको बताया था काफ़ी बढ़िया है। और बैटिंग सेक्शन से दोस्तों ग्रीन शील्ड को इंपॉर्टेंट है, इनको लेना है। और एफ स्टोमन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बालकृष्णा का देख रहे हो यहाँ पे थोड़ा सिलेक्शन कम है, लेकिन प्लेयर को आप गेमलर्स के टीम से लेना चाहो तो ज़रूर इनको ले सकते हो। बाकी अभी के लिए मैं अंडानी को लिया हूँ क्योंकि इनका अभी का बैटिंग मैं देखा था लाइव, तो काफ़ी अच्छा बैटिंग कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों बालकृष्णा और आर नारायण को भी ले सकते हो आप, काफ़ी इंपॉर्टेंट है गेमलर्स के टीम के। तो अभी के लिए दोस्तों आर नारायण को मैं यहाँ पे पिक कर रहा हूँ, ठीक है। बाल जे बालकृष्णा को भी ले सकते हो। अब सीधे आ जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पे हम लोग को मिलेंगे नितिन कंबोज, यहाँ से इनको तो ज़रूर पिक करना है। उसके बाद दोस्तों अंकुश कुमार को अपनी टीम में ज़रूर ले लेना, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और यहाँ से अगर कुरुत पटेल खेलते हैं तो इम्पोर्टेंट रहेंगे ओरियस की टीम से, तो बाकी खेलने के कम चांसेस खेलते हैं तो आप पिक कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से दोस्तों जय खान और एम मचादो को मैं लूँगा क्योंकि ये दोनों दो दो ओवर की बॉलिंग कराते हैं और मचादो दो ओवर की ये वो आपको मतलब बॉलिंग करते हुए भी दिख जाएंगे, ठीक है। तो इनको ले लेना। अगर एन स्मिथ खेलते हैं दोस्तों, ये प्लेयर अगर खेलता है तो इनको भी आप ले लेना, क्योंकि ये प्लेयर काफ़ी ज़बरदस्त है, तो इनको लेने में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से मुबिन तारिक हैं, लास्ट मैच में तीन विकेट इन्होंने लिया था, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, तो इनको अपन टीम में ज़रूर लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जयप्रकाश को आप यहाँ से पिक कर सकते हो। अगर जयप्रकाश को नहीं लेना चाहते हो तो यहाँ से बल बलविंदर सिंह को भी ले सकते हो, क्योंकि इन्होंने लास्ट मैच में दो बार बॉलिंग कराया था, ठीक है। तो ये दोस्तों ये मेरी एक डेमो टीम बन के आ रही है और फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस में टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। दोस्तों यहाँ पे कैप्टनसी के लिए आपके पास मचादो ऑप्शन है, अडनानी भी काफ़ी अंडानी भी काफ़ी अच्छी बैटिंग बॉलिंग करते हैं, तो इनको भी आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो या फिर ग्रीनशील्ड को भी दे सकते हो। विकेट कीपिंग कर रहे हैं लेकिन बॉलिंग नहीं करा रहे हैं, बाकी विकेट कीपिंग से कैचेस स्टंपिंग के पॉइंट और अगर विकेट जल्दी गिरता है तो बैटिंग भी काफ़ी अच्छा करके आपको दे सकते हैं, ठीक है। तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है दोस्तों ये ग्रीनशील्ड, अंडानी और जे खान, मचादो ये हैं और कंबोज यहाँ से और अंकुश कुमार। तो ये कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन है। बाकी मेरी स्मॉल लीग में तो मैं ग्रीनशील्ड को ही कैप्टनसी दूंगा और वाइस कैप्टनसी में मचादो या फिर अंडानी को दूंगा। वो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे मैं अपडेट कर दूंगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.